सब्सक्राइब करें आवाज नशनल न्यूज और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भीना भूलिए ताके हमारी अपडेट सबसे पहले आपको भी ले इस फिल्म की सिंगर वैशाली माडे के गानों की रिकॉर्डिंग की शुरुवात की गई जहां इस मुके पर फिल्म के एक्टर एक्टरिस भी मौजुद रही अज बहुत खुबशूरत गाना रिकॉर्ड किया है वैसे तो यह थोड़ा सा इंडियन है बट स्पाइसी इंडियन इसको कह सकते है बहुत खुबशूरत गाना है और रफीक राजा जिनका पहली बार उनके साथ में काम कर रही हूं लेकिन बहुत मज़ा आया रिकॉर्ड क एक सिंगर को वही जरूरी होता है कि जब तक उसको एक त्यून नहीं जम जाए गाने के साथ तब तक थोड़ा सा एक टेंशन भी होता है बिकॉस पहली बार काम कर रहे होते तो बहुत मज़ा आया आज इनके साथ काम करके साहिल फत्य पुरी इनका लिखा हुआ है गाना ब यह बहुत कम गाने का मौका मिलता है तो आइम वेरी हैपी और आइम आई विश ओल दे बेस्ट तो तो तीन चेर गानों का मिसरन है नाम लिया गया जी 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 इसमें जलेभी बाई मुन्नी बाई शीला सारे के सारे बॉलीवूड के सारे केरेक्टर्स आड किये है तो यह ग हता है we'll hope for the best for the song गाई एक लाइम नाम मैं मुन्नी बाई नाम मैं मैं जलेभी बाई नाम मैं रजिया बिलो रानी देख मेरा इस्टाइल हो जाए बबली पानी पानी आसे all characters we have added in in this song thanks to Sahil क्योंकि ऐसे बहुत मुच्किल होता है सारे characters को एक एक माला में पिरोना और एक गाना बनाना so it's quite मजा आया मतलब it was excited और I wish कि यह अच्छा गाना शूट हो और अच्छा रिकॉर्ड अच्छा रिलीज भी हो बड़ी अच्छी कहानी है जो आज कल नहीं फिल्मों में दिखाया जाता है हम पूरी हमारी कहानी बच्चे के ऊपर हैं इससे पहले जितिंदर साहब की अउलाद आये थी बविता के साथ फिर दूसरी अउलाद आये स्री देवी जैपर्दा के साथ तीसरी अउलाद में बनाने जा रहा हूं यह कहानी एक अनात आसरम से सुरू होती है और एंड में बड़ी पूरी पिच्चर तो हमारी रोमेंटिक है लेकिन एक अनात आसरम से में यह कहानी लेके चला हूं उसमें हमारे कमाल हमारे भाई हैं ये भी कर रहे हैं, ये सफी खान हैं, ये कर रहे हैं, एक लीड को दिनेस कर रहा है, ये हमारे फिल्म के तीनों घोडे हैं. बिलाल भाई डिरिक्टर हैं, मुश्ताज जीक पूडूसर हैं, उमीद है काफी अच्छी फिल्म बनने की, इंशाला देखते हैं. मैं अजन नेगिटिव रोल प्ले कर रहे हूं, बटाए होप मैं जो भी करूँ लोगो को पसंद आए, और अपनी तरफ से मैं हंड़ेड पसंद देने ही कोशिश करूँ अपके प्रफाली की बात करे क्या का का काम किया आपने अवितर हैं? मैंने इससे पहले एक और मूवी की है, आजन लीड और उससे पहले मैंने दो शॉट मूवी की है, और ये मेरी सेकिंड मूवी है, आजन लीड. आजन डीड परके प्रफाली करने दो शॉट मूवार प्रिंड के मीर न लीडु फिलेट मूवी मूवी किया है, आजन लेड. जो प्रिंचूट का कंपनी है, उनका अजन ला है, जैसे की मेरे प्रिंचूट के फोटो में पर फुलिपकार्ड, इंस सब है। एसी पिच्चर की एक स्टेंड बनाया है जो हर फैमिली एक साथ बैठके ये फिलम देख सके बहुत दिन बादे नमस्कार में रफीक राजा आदाव सलाम और सैट मून की फिल्म है ये और पूरा ही फिल्म में मिजुक इंशालला बहुत अच्छा रहेगा हमारा आज हमारा पहला गारा टाइटल ऐली आएटम सॉंग रिलीज हो रहा है जिसके लेरिक्स हमारे शाहिल पतिपुरी जी है विष्याली जी गाना का रही है विष्यक मेरा मिजुक जी अबाद साथ है वह बहुत सैट मून इस्टोरी है इसमें कॉमेडी भी है और रोमंटिक भी ह और बहुत ही अच्छा मनलब बिलाल साब ने लिखा इस सब्जेक्ट को फिल्म में छे गाने हैं एक टाइटल सौंग है दो रोमंटिक गाने हैं एक आइटम सौंग है और मशकार के ना चाहूंगा और यह बिलाल भाई मेरे बहुत पराने दोस्तें कमसे का एक भाई की तरह है पंद्रा-बिस साल पराने दोस्तें इनके साथ मैंने एक फिल्म की थी पहले गुनाओ की सजा जो टीवी पर रिलीज होई थी एक्छली रिलीज हो गई ये यूटूब पर है गुनाओ की सजा सजा मिल गई तरह antic Start मैं ये जो ओलाद फिल्म है ओलाद फिल्म का सबजेक्ट इतना प्यारा और इतना खुब्ष तखेक्ट है सबसे पहले मैं दोला इन दुनिया की हर्मा के लिए किना चाहता हूं कि हर घर में मा की पूजा हो हर घर में मा की पूजा हो ऐसा संकल पुठाता हूं मैं दुनिया की हर्मा के आगे अपना शीज जुकाता हूं अवलाद ऐसा ऐसा शब्द है कि एक मा अपने चार बच्चों को बरतन अुझा उच्छाइब सुफ de hay profits think cables ि जो बच्चे अपने माबाप की कदर नहीं करते माबाप के खदरदान नहीं होते जो लोग जो भी व्यक्ति है वह कभी जिंदेगी में सफलता ऋहस्ल नहीं कर सकते माबाप का माबाप कि खदर करना जीवने में अपने आपको खुद ही अपने आपको जब तुम देखो गे जो व्यक्ति है अपने माब की खदर करता है वो खुद बे खुद चांड तारों पर और आसमान पर चला ढलाइस किया है कियी साल तक में फिल्मों के संगर के चक्र में so तक में मावाब की खदर नहीं कर पाया लेकिन जब से मैंने मावाब की खदर शुरू की है तो माशालला दिन पर दिन दिन पर दिन मेरी आच में कम से कम 25 फिल्में कर चुका हूं आप सब देख रहे हैं दगड़ी चाल अभी आई थी भागते रहा आई थी अभी सुपर जब आप इस फिल्म में में अज़े लीड एक्टर का काम कर रहा हूं और मेरे मेरे लिए बड़े सोभागी की बात है एक तो सबसे सबागी की बात यह कि सब दोस्त हैं मुजिक डिरेक्टर दोस्त हैं मुस्ताग भाई जो हमारे प्रोड्यूसरें वह भी बड़े च्छे मि खिलाल की तो बाती मत पूछो वो तो बिल्कुल एक भाई की तरह हैं तो बाईयों के साथ में काम करने का मज़ा यह लग होगा और उलाद फिल्म को इंशालला पूरा देश पूरा वर्ल्ड इंटरनेशनल सभी लोग पसंद करेंगे उलाद फिल्म एक बहुत ही अच्छा लाइक एक लगान की तरह इंशालला यह पूर्जेक्ट बनेगा मैं बहुत ही हैपी फिल्म कर रहा हूं क्योंकि आज जिस फिल्म का महुरत के लिए मैं आया हूं एक गाने की रिकॉर्डिंग के साथ इस फिल्म का महुरत होने वाला है जिसके प्रोडूसर मुश्टाफ मैं कि राजा ने रफीर राजा सहाब बहुत बिजी हैं अंदर अपने ट्यूनिंग में लगे हुए हैं और पूरी उमीद है कि हो जबर्दैस कमाल का गाना बनाएंगे और क्योंकि कमाल खान हमारे साथ है जब यह कमाल जो होते है तो फिर राजा का कमाली होता है तो अच्छी बात ही है कि एक बहुत दिलों के बाद एक अच्छी कहानी मतलब सुनने को मिली मतलब यह कि मैं 50, 60, 17, 80 की बात कर रहा हूं जब उस वक्त जो फिल्में बना करती थी खानदान परिवार हैं भाई-भाई और इस तरह की घराना ग्रस्ती इसी तरह की फिल्में आज फिर वही एक कहानी एक बहुत ही जबरदास ठोस कहानी बनके लेके आएं बिलाल साब, मुस्ताग साब और यह फिल्म बहुत जल्दी माई के महीने में शुरू हो रही है पिसमेली खान साब हैं, कमाल साब हैं, अपने अपने सुनील पाल भी हैं, और भी अच्छे-च्छे कलाकार हैं तो यह फिल्म आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेगी, और मैं मीडिया से और सभी लोगों से दर्खास करता हूँ, कि वही है फिल्म के बाद जितने ज़्यादा पब्लिसिटी हो, जितने ज़्यादा लोगों इसके बारे में चाने, वो बहुत अच्छा को क्योंकि यह मेरा करदार इतना सेंटरल करेक्टर में कर रहा हूँ, और मुझे खुशी है कि बिलाल साब ने मुझे इतना अच्छा रूल दिया और मुझ पर इतना भरोसा किया है, तो all the best, मुस्ताब शाब, बिलाल साब, और all the cast, all the crew, and मैं इनकी शुब कामना करता हूँ, मुबाराग बात देता हूँ, मैं इस जुस्परीत कौर पूथी, इसमें लीड आक्टरिस का काम कर रहे हूँ, अभी तक तो I would like to keep it as a secret, so it would be better कि जैसे जैसे हमारी मुवी आगे भढ़े, लोगो को उसके बार में पता चले, so उसमें और एक एंथूजियाजम परहेगा, कि आगे क्या ह होना है, so I think की थोड़ा सा सीक्रसी मैंठीन करना अच्छा होगा, ताकि लोगो को और एंथियाजम होए, so मुवरत पे थोड़ा और आपको हमारे बार में पता चलेगा, and let's see, God bless, it should be a great success, and भगवान करे की हम super hit there, so let's see, it's just a start, and with everyone in the team, I feel the team is good, and they're hard working, so it's just a start, क्या कहना चाहेंगे, तीन-तीन जोड़ियां है, हम सब अखना बेस्ट हेंगे, और बस बेस्ट की उमीद रखेंगे, परशन न्यूज और बेल आइकन दबना बिल्कुल भी ना भूलिए, ताकि हमारे न्यूज अपडेट सबसे पहले